वेलो गाइज वेल्कम तो माई यूट्यूब चैनल आज हम करेंगे वीकली करन्ट अफेयर्स ठीक है जो ने वाले 15 से लेकर 21 के कुछ इंपॉर्टेंट एंपॉर्टेंट करेंगे वीडियो जरूर देखेगा क्योंकि वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है ठीक है स्टार्ट करते हैं फर्स्ट कोशन के साथ नेम दे इंडियन कंपनीज विच है फीचर्ड इंडा 2020 टेक्निलोजी पाइनर्स लिस्ट ओफ डबलु एफ इस वर्ल्ड इकनॉमिक फॉर्म हमें इंडियन कंपनीज का नेम बताना है जिनको फीचर किया गया है इंडा 2020 टेक्निलोजी पाइनर्स लिस्ट ओफ डबलु एफ ठीक है सो कौन सी कंपनीज है डाट इस जेस्ट मनी एंड इस्टेलेप्स ठीक है जेस्ट मनी एंड इस्टे इसका हेड़कोर्टर है ठीक है सो नेक्स कोशिन पर मूफ करता है बीएमसी लांच इस विच एप तो प्रोवाइब इंफोमेशन और आइस्यू बैट्स वेंटिलेटर्स इन मुंबाई सो हमें बताना है कि बीएमसी ने कौन सी एप लांच की है जिसे वह प्रोवाइट करे करें आइसीउ stress वेंटिलेटर्स इन मुंबाई टिक है अगर हम बात करे hemis parler लांच को रूपन के नाइसा का डैली करें किसे वह चालिए को जसे संस्की नांच को ड्रेंट इन करे करेगा इसबन की सिसे बात करेंगा अरविन केजरीवाल गवंघनर को ना अनिल बेजाल ठीक याद रखेगा, so next में मूब करते हैं, which team has won the 2019-20 Copa Italia Football Tournament, so हमें बताने है कौन सी team ने वार्म किया है, मतब जीता है 2019-20 Copa Italia Football Tournament, so वो कौन सी team ने जीता है, that is Nepoli, उस team का नेम है, जिसने ये अवाड जीता है, that is 2019-20 Copa Italia Football Tournament, ठीक है, so next question पर मूब करते है, who has been appointed as a chairman of National Institute of Public Finance and Policy, so हमें बताना है कि किसको पॉइंट किया गया है, National Institute of Public Finance and Policy का chairman, so किसको पॉइंट किया गया है, that is उर्जीत पतेल, so उर्जीत पतेल जो थे ये पहले गवर्नर थे, RBI के, ठीक है, so अब इनको पॉइंट किया गया है, as a chairman of National Institute of Public Finance and Policy, ठीक है, so next question पर मूब करते है, which country hands over the first shipment of 100 ventilators to Indian Red Cross Society, so कौन सी country ने hand over किया है, first shipment of 100 ventilators to Indian Red Cross Society, so वो कौन सी country है, that is USA ने hand over किया है, first shipment of 100 ventilators, किसको किया है, that is Indian Red Cross Society, अगर USA की बात करें, capital क्या है, Washington DC currency is dollar, UK is London currency, pound is sterling, France is Paris currency is euro, Germany is Berlin and currency is euro, ठीक है, यह different capital currencies हो गई, different countries की, next question पर मूफ करते है, the All India Football Federation recommended, which former Indian football team captain for Padamshiri, so हमें बताना है कि, मतलब कौन से former Indian football team की captain को recommend किया गया है, Padamshiri के लिए, और किसने recommend किया है, that is the All India Football Federation, ठीक है, so किसको recommend किया गया है, that is I am Vijayan को recommend किया गया है, Indian football team के जो captain थे, for Padamshiri, ठीक है, और किसने recommend किया है, the All India Football Federation ने, ठीक है, so यह important है, यह दखेगा, so next question पर मूफ करते हैं, the government of India is going to launch गरीब कलियान रोजगार अभियान, what amount will be spent by the government of this अभियान, so हमें बताने कि, गरीब कलियान रोजगार अभियान चीक है, so हमें बताने कि, कितना spent किया गया है, government की तरफ से, इस अभियान की और, so कितना किया गया है, that is 50,000 करोड, spent किया गया है, गर्मेंट की तरफ से, अभियान की बात करें, so इसका नईम क्या है, गरीब कलियान रोजगार अभियान, जो कि 125 days तरफ कैम्पिन चलेगा, एक अभियान चलेगा, जिसके अदर 25 different work होंगे, and employment प्रोबाइट किया जाएगा, migrant workers को, जिसके अदर 116 districts ने जोइन किया है, ठीक है, so next question पर मुप करता है, who has been appointed as a new prime minister of Kyrgyzstan, so अभे बताने कि किसको बनाया गया है, new prime minister of Kyrgyzstan, so किसको बनाया गया है, that is Kubat Beg Boronov, किसको बनाया गया है, Kubat Beg Boronov को बनाया गया है, as a new prime minister of Kyrgyzstan, अगर Kyrgyzstan की बात करें, capital is capital Bishkek, and currency is Sone, so is the currency, so next question पर मुफ करता है, which state has decided to observe June 18, 2020 as mask day, so हमें बताने कि कौन सी state ने decide किया है, कि वो observe करेंगे June 18, 2020 as mask day, so वो कौन सी state है, that is Karnataka, so Karnataka ने observe किया है June 18, 2020 as mask day, ठीक है, Karnataka की बात करें, CM को ने B.S. यदूरपप, Governor is Vajwai Vala, उन्होंने क्या के लांच किया है, अब था मित्र पोर्टल लांच किया था, Corona Watch लांच किया था, एक campaign था, जिसका नेम था, Namaste Over Handshake, so ये सब किस ने लांच किया है, ये सब क्या है, करनाटaka की government ने लांच, ठीक है, so next question पर मुफ करता है, The RBI has approved the reappointment of who among the following as a non-executive chairman of RBL Bank, so अमें बताने की RBI ने अप्रूब किया है, किसका reappointment, ठीक है, who among the following as a non-executive chairman of RBL Bank, ठीक है, RBL Bank का non-executive chairman, ठीक है, ठीक है, किसको reappoint किया गया है, that is Prakash Chandra को reappoint किया गया है, as a non-executive chairman of RBL Bank, अगर हमें MD की बात करें, RBL Bank के MD कौन है, that is Vishwa Veer Ahuja is the MD of RBL Bank, ठीक है, so next question पर मुफ करता है, who is appointed as a new MD of IGL, so किसको reappoint किया गया है, as a new MD of IGL, that is Indra Prasth Guest Limited का, ठीक है, जिसका headquarter है New Delhi, so किसको reappoint किया गया है, as a new MD of IGL, that is AK Jara को reappoint किया गया है, new MD of Indra Prasth Guest Limited का, next question पर मुफ करता है, so यह मेगाले के बारे में, कुछ static facts, so एक बार डिस्कस कर लेते हैं, formation कब हुआ था मेगाले का, 21st January 1972 को formation हुआ था, capital क्या है, Shilong इसकी capital है, largest city कौन सी है, Shilong is the largest city ठीक है, और चीफ मिनिस्टर कौन है, कॉर्णाट सागमा, चीफ मिनिस्टर में घाल लेके, गवर्नर कौन है, टाटागटा रोय, और टोटल नमबर और डिस्टिक से 11, ठीक है, नेशनल पार्क देखते हैं, प्रिक और टाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाटाट Quesion पर मुव करते हैं Who has been appointed as a brand ambassador of JSW Cement So kisko banaya gaya hai brand ambassador of JSW Cement So korn banay hai That is A and B both That is Orav Ganguli and Sunil Khetri Ko banaya gaya hai brand ambassador of JSW Cement So next question पर मुव करते है Who is appointed as a president of CSB The Catholic Syrian Bank Limited Bank So हमें बताना है कि किसको पॉइंट किया गया है President of CSP So कौन बने है That is Prele Mondal को बनाए गया है President of CSP Bank ठीक है So यह इंपॉर्टेंट है याद अखेगा और आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा Catholic Syrian Bank का हेड़कोर्टा कहाँ पर है ठीक है So next question पर मूफ करता है Saudi National Oil Company Aramco has donated USD 500,000 About 3.8 करोड To the dash to support its effort To contain the spread of COVID-19 So हमें बताने कि Saudi National Oil Company जिसका नहीं में Aramco Has donated USD 500,000 ठीक है जो कितने एक्वाल है That is 3.8 करोड के एक्वाल है So हमें बताने कि किसको इन्हों ने मतलब ये डोनेट किया है इतना अमाउंट ठीक है जिससे वो support कर रहे है To support its effort to contain the spread of COVID-19 So किसको डोनेट किया है That is Indian Red Cross Society को Saudi National Oil Company Aramco has donated USD 500,000 To the Indian Red Cross Society जिससे वो support कर सके To support its effort to contain the spread of COVID-19 So इतना ये डोनेट किया गया है Saudi National Oil Company Aramco की तरफ से Indian Red Cross Society को So next question पर मुफ करता है The Delhi Government is going to convert the dash into a COVID-19 care facility So Delhi Government जो है वो convert करने वाली है So हमें यही बताना कि किसको वो convert करने वाली है Into a COVID-19 care facility The center is as large as 22 football fields की तरह वो बड़ा है As 22 football fields की तरह वो बड़ा है So वो किसको कनवर्ट करने वाली है That is Radha Soami Spiritual Center को वो convert करने वाली है Into a COVID-19 care facility The center is as large as 22 football fields Delhi Government की बात करें CM को ने? Arvind K. Vival is a CM of Delhi Governor is Governor को ने? Anil Bajjal ठीक है इन्होंने क्या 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 है? 5-T plan निकाला था एक निकाला था Operation Shield एक निकाला है Delhi Corona जिसे वो provide करें इंफोमेशन Ventilators, beds वगेरा की So यह निकाला था और एक चीज़ और की थी इन्होंने Indra Prast Institute जो की Delhi में है उन्होंने निकाली थी Watch करो एप ठीक है? So यह important है इसके वज़े से Delhi News में है So यह दखेगा So next question पर move करते है Which of the following है? Sign a M.O.U. with Sid B for PM Savanidhi Scheme So अब है बताने है कि किसने sign किया है M.O.U. के लिए स्कीम निकाली गई थी ठीक है So हमें बताने कि किसने sign किया है M.O.U. Sid B के साथ So किसने किया है? That is Ministry of Housing and Urban Affairs ने sign किया है Sid B के साथ M.O.U. for PM Savanidhi Scheme अगर Ministry of Housing and Urban Affairs की बात करें सो कौन है Minister? That is Hardeep Singh Puri ठीक है? इन की constituents हैं उत्तर प्रदेश So next question पर move करता है Which company is going to set up the Global Business Service Center in Pune? So हमें बताने कि कौन सी company है जो की set up करने वाली है Global Business Service Center in Pune So वो कौन सी company है? That is British Petroleum उस company का name है जो की set up करने वाली है Global Business Service Center in Pune ठीक है? So next question पर move करता है Who has decided to terminate the contract with Beijing National Railway Research and Design Institute of Signal and Communication Group Limited So किसने decide किया है कि वो अपने सारी contract जो है वो खतम कर देगी किसके साथ? Beijing National Railway Research and Design Institute of Signal and Communication Group Limited So किसने decide किया है? That is Dedicated Fright Corridor Corporation of India So इसने decide किया है कि वो अपने सारी जो भी contract है वो टर्मिनेट कर देगी with Beijing National Railway Research and Design Institute of Signal and Communication Group Limited Important question है इसे अच्छे से रिवाइस कर लीजगा ठीक है? So next पर मूफ करते है Which railway zone has set up a body screening facility called February Eye in Mumbai? So कौन से railway zone ने set up किया है? Body screening facility जिसका नेम है February Eye in Mumbai So वो कौन सा railway zone है? That is Central Railway zone ने set up किया है Body screening facility जिसका नेम है February Eye in Mumbai अगर हम महाराष्टा की बात करें So महाराष्टा के CM कौन है? CM है उद्धवठाकरी जो की बने है 19 CM Governor भगासिंग कोश्यारी ठीक है इनोंने निकाली महाकवच आप ये COVID-19 के लिए निकाली गई है So next we move करते है साहकर मित्र Scheme on internship program is an initiative of which among the following So हमें बताने की साहकर मित्र जो है वो Scheme on internship program ठीक है? So ये initiative किसका था? हमें यही बताना है So किसका था? That is NCDC का ये initiative है जिसका नहीं में साहकर मित्र Scheme on internship program Question पर मूफ करते है Which company will invest USD 3 million to provide safe water access to agriculture communities in West Bengal and Maharashtra So कौन सी company जो है? वो invest करेगी USD 3 million जिसे वो provide करेगी safe water access to agriculture communities West Bengal and Maharashtra में So वो कौन सी company है? That is PepsiCo So PepsiCo जो है वो invest करेगी USD 3 million ठीक है? अगर हम West Bengal की बात करेगी CM कोल है? ममता बैनर जी Governor जगदीब धंकर अगर हम महारास्टा की बात करें So महारास्टा की CM कोन है? उदव ठाक रहे And Governor is भगसिंग कोश्यारी West Bengal ने निकाली थी app Exit app अगर हम महारास्टा की बात करें So महारास्टा ने निकाली थी महा का वच्च app ठीक है? So next question पर मूफ करता है Which state government is planning to establish a monkey park? So कौनसी state government है? जो plan करिये establish करने का monkey park So वो कौनसी state है? That is करनाटा का So करनाटा की state government जो है वो plan करिये establish करने का monkey park ठीक है करनाटा का किसी एम को ने BS यदूरपा Governor is वजवाई वॉला उन्होंने क्या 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 लाँच क्या था? Corona watch launch क्या था? और क्या क्या था? अब था मित्र portal लाँच क्या था? एक campaign था? जिसका नेम तर नमस्ते ओवर हैंड छे ठीक है? सो नेक्स पर मूफ करते हैं Attorney General K.K.Venu Gopal has got an extension of how many years? जो Attorney General K.K.Venu Gopal उनको extension मिला है सो हमें बताना है कि कितने year का extension मिला है उनको सो कितने year का मिला है? यदि वन year का extension मिला है Attorney General K.K.Venu Gopal को ठीक है? सो नेक्स कोशन पर मूफ करते हैं Which state has renamed its environment ministry as environment and climate change ministry? सो हमें बताने कि कौन सी state है जो rename करने वाली है its environment ministry as environment and climate change ministry? सो वो कौन सी state है? That is महारास्टा सो महारास्टा जो है वो rename करने वाली है environment ministry का as environment and climate change ministry ठीक है? सो नेक्स कोशन पर मूफ करते हैं वसंत राई जी who passed away recently was associated with which sport so हमें बताने की वसंत राइजी जिनका निधन हो चुका है वो कौन सी sport से लेटिट थे so कौन सी sport से लेटिट थे that is cricket से लेटिट थे वसंत राइजी जिनका निधन हो चुका है next question पर move करते है the union government has launched which portal to provide real-time availability of critical health care supplies for manufacturers, suppliers and customers so हमें बताने की union government ने कौन सा पोर्टल लाँच किया है जिसे वो provide करेगा real-time availability of critical health care supplies for manufacturers, suppliers and customers so वो कौन सा पोर्टल है that is ROG path is a name of portal जो की लाँच किया है union government ने जिसे वो provide करेगा real-time availability of critical health care supplies for manufacturers, suppliers and customers so next question पर move करते है which state government has implemented food forest project in tribal belts of the state so हमें बताने की कौन सी state government ने implement किया है food forest project in tribal belts of the state recently so वो कौन सी state है that is Kerala so Kerala वो state है जिसने ये निकाला है implement किया है food forest ठीक है Kerala की बात करें सो CM को ने पिनराई विजयान governor is Arif Mohamed Khan इन्होंने लांच किया था कर्मी बोर्ट रोबोट जो की कोविड-19 के लिए बनाया गया था जिसे वो delivery करेगा food and medicine की ठीक है और क्या लांच किया था इन्होंने प्रोवाइड की थी वर्चॉल class to the 41 lakh students को एक प्रोजेक्ट लांच किया था जिसका नेम ता केफोन प्रोजेक्ट जो की क्वालिटी इंटरनेट प्रोवाइड करेगा पूर को जो की अफॉर्ट नहीं कर सकते इंटरनेट ठीक है तो next question पर मुफ करता है which state had decided to ban online classes for the student up to 5th standard in the state हमें बताने की कौन्सी स्टेट ने decide किया है कि वो बेंट करेगी classes student के लिए अप्टू 5th standard in the state सो वो कौन्सी स्टेट है that is Karnataka so Karnataka ने decide किया है कि वो बेंट करेगी online classes for the student up to 5th standard in the state ठीक है so next question पर मुफ करते है the petroleum and natural gas ministry has formed three member committee to inequire the assam oil gas disaster ठीक है who had the committee panel so हमें बताने कि petroleum and natural gas minister ने form किया है three member committee तिसे वो inquire कर सके assam oil well disaster so हमें बताने कि यह जो committee थी जो panel था यह head किसने किया था so किसने head किया था committee या panel यह head किया था SEL दास ने so किसने head किया था SEL दास ने यह head किया था, जो की form किस ने किया था, petroleum and natural, gas ministry ने यह form किया था, three member की committee, ठीक है, तिसे वो inquire कर सके, Assam oil well disaster, ठीक है, so next question पर move करते हैं, The Confederation of All India Traders, Launch a campaign to boycott Chinese goods, सो हमे बताना है कि Confederation of All India Traders, उन्होंने लांच किया है कैमपेंड इसे वो boycott कर सके, Chinese goods को, सो हमे बताना है कि, इसका नेम क्या था campaign का, so क्या नेम था? दाट इस इंडियन गुड्स आर्प्राइड इस दा नेम ऑफ कैम्पेंड ठीक है जो कांफिडरेशन ओफ ओल इंडिया ट्रेडर्स ये आईटी ने लांच किया थे कैम्पेंड इसे वो बॉइकॉट कर सके चाइनेज गुड अगर हम सी ये आईटी की बात करें तो इसका हेड लाग शेयर सब्सक्राइब जरूर कोजेगा अपने स्कोर भी बतागि आपको कितने कुश्चें आ रहेते हैं अरच के सेशन में ठीक है अगर अच्छा लगाओ तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कोजेगा थाजू तो तैंक यू गाईज प्रेस्ट प्रेस्ट पेल इकन तेवर मिस्स अपडेट